तो hello friends, welcome again on PR play. आज की वीडियो में हो सकता है हम लोगों में थोड़ा बहुत मतभेद हो, आपका सोचना कुछ अलग हो और मेरा सोचना कुछ अलग हो, या हो सकता है इस वीडियो में जो मैं बोलने जा रहा हूं उसको आ, सुनने के बाद आपका भी नजरिया कुछ और बन जाए Global NCAP को लेकर। देखिए, जो भी आपकी राय हो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, मैं उसका सम्मान ज़रूर करूंगा, जो भी आपका सोचना हो। और हमारे पास वैसे भी कोई सबूत तो है नहीं, तो हम ये सब चीज़ें जो है शक के बयां पे क्या बोलते हैं, शक के शक को मद्देनजर जो भी बोलते हो, मतलब आप समझ गए होंगे।
ठीक है, समझ गया।
तो यहाँ पे Scorpio-N गई है और 5 स्टार रेटिंग लाई है, आपको पता है, और बहुत अच्छी बात है, एक इंडियन ब्रांड Mahindra जो है इतना अच्छा काम कर रहा है, इस बात में कोई शक नहीं है। देखिए, Mahindra Scorpio N five star ला रही है, इस चीज़ में मुझे कोई भी आपत्ति नहीं है, कुछ भी दिक्कत नहीं है, ठीक है,
सज्जन को क्या तकलीफ है भाई, क्या तकलीफ है इनको?
वो गाड़ी ला सकती है नो डाउट। पर यहाँ पे कुछ कंफ्यूजन यहाँ पे हो रहा है कि स्विफ्ट गई, एक स्टार लाई, नो प्रॉब्लम, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, अच्छी गाड़ी है, पर सेफ नहीं है ना पहले के मुकाबले। जो पहले स्विफ्ट थी और आज जो स्विफ्ट है उसमें ज़मीन आसमान का फ़र्क है। और साथ ही साथ फिर आपने देखा रिजल्ट यहाँ पे बलेनो तो आपको जो नेक्स्ट जनरेशन है उसका भी तो हुआ नहीं है Crash test, तो उसका Crash test होगा, उसमें रिजल्ट क्या आएगा। अगर आपको लगता है कि नहीं अब रिजल्ट अच्छा आने वाला है तो मुझे तो उम्मीद नहीं है उसमें। और दूसरी जो गाड़ी हुई एस्प्रेसो, उसमें भी एक स्टार, चलो उम्मीद थी, ठीक है, एक स्टार लाई है, कोई बात नहीं। पर यहाँ पे एक और गाड़ी है मारुति की तीसरी, जो एक स्टार लाई है, और उससे मुझे थोड़ी बहुत प्रॉब्लम है, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि वो गाड़ी एक स्टार लाने लायक है सेफ्टी रेटिंग में। वो है Ignis. देखिए, मुझे कोई ऐसा नहीं कि Ignis का मैं बहुत बड़ा फ़ैन हूँ और मुझे बहुत प्यारी है, या मैं उसका ओनर रह चुका हूँ, या मैंने मतलब कुछ भी ऐसा नहीं है लगाव Ignis के साथ, पर मुझे इतना पता है कि हाँ वो गाड़ी भैया एक स्टार लाने लायक तो है नहीं, ठीक है। सेफ्टी रेटिंग में मैं कम से कम बहुत उसको गिराओ भी तो 3 स्टार तो आने ही चाहिए थे मेरे हिसाब से। तो उसमें भी वही रिजल्ट जो एस्प्रेसो में रिजल्ट है, मतलब सोचने वाली बात है। और जब ये गाड़ी लॉन्च हुई थी तुरंत ही मैंने इसे ड्राइव किया था और काफ़ी इसे अच्छी तरह से ड्राइव करके फील भी किया था। तो मुझे तो बिल्कुल भी नहीं लग रहा था कि ये 1 स्टार लाएगी गाड़ी Global NCAP के Crash test में, जो कि ऐसा हुआ। सेम रिजल्ट वहाँ पे आपको देखने के लिए मिला जो एस्प्रेसो रिजल्ट लाई है, जो स्विफ्ट रिजल्ट लाई है। तो इस चीज़ में मुझे थोड़ा बहुत शक जो है एनकैप में हो रहा है। हालांकि पहले बहुत ज़्यादा मेरा भरोसा था एनकैप में, और एनकैप Global NCAP में की टीम से मैंने एक जो स्टाफ है उनसे बात भी की थी इस चीज़ में कि Crash test कैसे होते हैं, क्या है, कुछ जानकारियाँ भी ली थी और मैंने उनका जो फ्यूचर प्लान है वो भी समझा था। पर आ, मुझे अब धीरे धीरे ऐसा लगने लगा यार ये कहीं फेक तो नहीं है, कुछ मन में सवाल उठने लगे। यहाँ पे Scorpio-N जो है वो आपको पता होगा कि कंपनी ने खुद भेजी थी, ठीक है, और जो बाकी गाड़ियां हैं तीनों जिनका Crash test रिजल्ट आया वो सोर्स की गई थी, यानी कि Global NCAP ने खुद उनका इंतज़ाम किया, खुद आ, उनके जो मॉडल है वो मंगवाए और खुद से Crash test किया, जबकि वहाँ Mahindra ने Scorpio-N खुद उन्हें दी थी। और आप समझ सकते हैं उस चीज़ में मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, मैंने आपको पहले ही बताया कि Scorpio-N 5 star ला रही है, मुझे कोई उस चीज़ में शक नहीं है। पर यहाँ पे ट्राइबर जैसी गाड़ी, रेनो ट्राइबर जैसी गाड़ी 4 स्टार ला रही है और Ignis जैसी गाड़ी 1 स्टार ला रही है, तो इस बात पे थोड़ा बहुत डाउट होता है, क्योंकि ट्राइबर आप समझ सकते हैं, उसको मैंने देखा है कई बार एक्सीडेंट होते हुए रोड पे। जब वो लॉन्च हुई थी तो मैंने चलते हुए नई कंडीशन में गाड़ी, उससे पहले क्रेन में टंगी हुई गाड़ियां कई सारी देखी और वो भी इस तरह से बुरी तरह से पिचकी हुई गाड़ी, पीछे से भी एक्सीडेंट हो रहा है तो जो उसका थर्ड रो है वो मतलब सिमट के आ गया है फर्स्ट या तो सेकंड रो तक, इतनी बुरी हालत से एक्सीडेंट मैंने देखे उसके। और फिर Crash test रिजल्ट में जब 4 स्टार आया तो मैं शुरू शुरू में तो खुश हो गया, वाह यार ये तो बहुत अच्छी बात है, जो इंडिया में रेनो है वो काफ़ी अच्छा काम कर रही है, 7 सीटर लाई है, देखने में वो इतनी कमज़ोर गाड़ी है पर 4 स्टार ले आई, बहुत अच्छी बात है, यानी कि कुछ ध्यान में रख के बनाया होगा। पर मुझे धीरे धीरे शक होने लगा कि यार मुश्किल है, क्योंकि ऑन रोड जो लाइव एक्सीडेंट हो रहे हैं वहाँ तो रिजल्ट कुछ और ही दिख रहा है। तो असल में मेरे हिसाब से Global NCAP पे पूरी तरह से भरोसा करना सही नहीं है और हमें वेट करना चाहिए Bharat NCAP का, वो कब लॉन्च होता है और उसका प्रोसीजर किस तरह से रहता है। या तो वो सारी गाड़ी सोर्स करें तब तो ठीक है Global NCAP भी, या तो वो सारी गाड़ी कंपनी को मतलब कंपनी पे एक नियम बना देना चाहिए कि उनको भेजना ही भेजना है, ठीक है। तो मेरे ख्याल से Bharat NCAP में ऐसा ही होगा, जब Bharat NCAP होगा, जो यहाँ पे भारत में जो भी गाड़ियाँ बिक रही होंगी, इंडिया में जो भी गाड़ी बिक रही होंगी, वो गवर्नमेंट रूल बना सकती है कि नहीं आपको भेजना ही भेजना है हमारे पास। तो हो सकता है जो रिजल्ट है वो बिल्कुल फेयर आए। तो हालांकि आपकी क्या राय है इस मामले में, ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं उन्हें पढ़ूंगा, उन्हें समझूंगा और वार्तालाप भी होगी हम लोग के बीच में। तो वीडियो को पसंद आने पे लाइक ज़रूर करिएगा, क्योंकि उसमें थोड़ी बहुत कंजूसी आप आजकल कर रहे हैं, क्योंकि वहाँ पे अनलाइक वाला बटन जब से हटाए तो ऐसा मैं ज़्यादा महसूस कर रहा हूँ। और सब्सक्राइब करिएगा चैनल को, नहीं किया है तो सेफ ड्राइव करिए अपने लिए, अपनों के लिए, वो ज़्यादा। चलते चलते इस वीडियो में मैं ये भी बता दूं, जब रियल वर्ल्ड में यानी कि रियल लाइफ में जब एक्सीडेंट होता है ना ऑन रोड, तो उसका रिजल्ट कुछ और ही होता है। इसका सीधा सीधा उदाहरण मैं आपको देता हूँ, एंड कार्ड बटन में जाइए या तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा आपको। आप उस एक्सीडेंट को देखिए जहां एक बलेनो और फॉर्च्यूनर का एक्सीडेंट हुआ है, फॉर्च्यूनर लेजेंडर वो भी नई वाली, उसमें फॉर्च्यूनर लेजेंडर का बुरा हाल है और बलेनो को कुछ भी नहीं हुआ।